Hello everyone, my name is Chandan Singh and welcome to my channel. So guys, कई लोगों ने रिक्वेस्ट किया है कि सर क्लास टेंथ का जो इंग्लिश है NCERT वो आप प्लीज़ कराएँ। तो ये मैंने उठाया है first flight, यानी कि a letter to god, पहला चैप्टर है a letter to god. ये सप्लीमेंट्री वाला नहीं है, जो जो फर्स्ट बुक जो होता है रीडर वो है। तो चलिए देखते हैं गाइस क्या कुछ इसमें है। ओके, तो सिक्स्थ वाला तो चल ही रहा है, अभी टेंथ वाला भी चलेगा। एट्थ और नाइन्थ बीच में शुरू किया था, फिर मैंने उसको स्टॉप कर दिया। अब सब कुछ कैसे एक साथ होगा गाइस, बट टेंथ के लिए रिक्वेस्ट ज़्यादा आ रहा है। तो चलिए पहले इसको पढ़ते हैं। बिफोर you read है, बिफोर you read यानी कि जब किताब पढ़ने से पहले कुछ देखना है आपको। क्या है कि they say faith can move mountain. They say मतलब वे कहते हैं, यानी कि ऐसा कहा जाता है कि फेथ यानी कि जो विश्वास है, कैन मूव माउंटेन्स, वो चट्टानों को भी हिला सकता है। विश्वास ऐसी चीज है जो चट्टानों को भी हिला सकता है। But what should we put our faith in, लेकिन ऐसी कौन सी चीज है, व्हाट ऐसी कौन सी चीज है जिसमें हमें अपना विश्वास रखना चाहिए। What should we put our faith in, तो what in मतलब कौन सी चीज में हमें अपना विश्वास रखना चाहिए। दिस इज द क्वेश्चन, ये एक सवाल है। दिस स्टोरी डेलिकेटली पोजेज, तो ये जो सवाल है इसको, ये जो कहानी है ना, बहुत ही प्यार से मुलायम तरीके से पोज करता है, आप तक दिखाता है कि आखिर ऐसी कौन सी चीज है जिस पर हमें विश्वास रखना चाहिए। Lencho is a farmer, Lencho एक किसान है। Who writes a letter to God, जो लिखता है एक पत्र भगवान को। When his crops are ruined, कब लिखता है? जब उसके जो क्रॉप्स हैं, क्रॉप्स मतलब जो फसल है, आर रुइंड, वो बर्बाद हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, तो एक लेटर लिखता है भगवान को। आस्किंग फॉर हंड्रेड पेसोस, और क्या माँगता है भगवान से? सौ पेसोज माँगता है। वो जहां का रहने वाला है वहां पर यही मुद्रा चलती है, पेसोज कहा जाता है। तो आस्किंग फॉर, यहां पर ये क्या है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, मांगते हुए, हंड्रेड पेसोज मांगते हुए वो एक पत्र लिखता है। Does Lencho's letter reach God, अब सवाल है, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है कि क्या लेंचो का पत्र भगवान तक पहुंचता है? Does God send him the money, फिर एक क्वेश्चन है, डज लगा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है कि क्या गॉड जो है, भगवान है, सेंड हिम द मनी, उसे पैसे भेजते हैं। Think what your answer to these questions would be, सोचो तुम्हारा क्या आंसर होगा, व्हाट योर आंसर्स, तुम्हारा क्या आंसर होगा to these questions would be. Would be मतलब होगा, ऐसा क्या आंसर होगा। जैसे आप कह सकते हो कि मैं आंसर वुड बी, तो वुड बी का इस्तेमाल होता है। एंड गेस, और अंदाजा लगाओ, हाउ द स्टोरी कंटिन्यूज, कैसे स्टोरी कंटिन्यू होता है, before you begin to read it, पढ़ने से पहले अंदाजा लगाओ। तो ये सब कुछ चीजें लिखी हुई हैं, आगे देखते हैं।
अब मैंने पीडीएफ डाउनलोड किया, इसमें कुछ एक्टिविटी है तो मुझे लगता नहीं कि मुझे ये पढ़ के सुनाना चाहिए। इसमें एक्टिविटी की कैसे मनी ऑर्डर वगैरह करते हैं, तो I don't think so कि मुझे यहाँ जाना चाहिए। मैं डायरेक्ट आता हूँ कि कहाँ से ये है, ये यहाँ से आपका लेसन शुरू है, ठीक है जी। चलो देखिए, द हाउस, हाउस के बाद क्या लिखा है कि the only one in the entire valley, फिर यहाँ पर ये जो है हाइफन, फिर यहाँ पर लिखा है कि sat on the crest of a low hill. Sentence को तोड़ना सीखिए, इसको भूल जाइए, अब ये द से लेके वैली तक भूल जाइए। आप यहाँ आइए, ये सब्जेक्ट आपका है the house, house sat, sat का मतलब कि वैसे तो सिट मतलब बैठना होता है, या सैट का मतलब कि वहाँ स्थित था, घर था स्थित, बैठा हुआ था घर, यानी कि घर वहाँ पर था। कहाँ पर था? On the crest of a low hill. Low hill का मतलब है छोटी सी पहाड़ी, उसकी जो क्रेस्ट है, जो चोटी है, उस चोटी पर एक घर था, ठीक है जी। अब घर के बारे में यहाँ एक इंफॉर्मेशन है कि द ओनली वन, इकलौता घर था in the entire valley. In the entire valley, entire मतलब पूरा, वैली मतलब जो वहाँ की घाटी है, तो पूरे घाटी में, इन द एंटायर वैली, पूरे घाटी में द ओनली वन, एकमात्र वो घर था। कौन सा घर? जो कि उस क्रेस्ट पर, उस छोटी सी पहाड़ी की उस चोटी पर स्थित था, ठीक है, ऐसे समझिए। मैं इतना तोड़ के इसलिए बताता हूं क्योंकि कई लोग कहते हैं कि सर हम गांव से हैं, हमें एक एक वर्ड का बताइए, तो ठीक है। From this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. डरिए मत, बड़े सेंटेंसेस से तोड़ते हैं गाइस। देखिए, फ्रॉम दिस हाइट, इस ऊंचाई से, ठीक है, वन कुड सी, वन मतलब कोई भी थर्ड पर्सन, कोई भी कुड सी देख सकता था, द रिवर, नदी, नदी को देख सकता था, and the field of ripe corn, ripe corn का मतलब है, कॉर्न मतलब जो भुट्टे हैं, मकई है, तो उस मक्के के उस पके हुए भुट्टों को देख सकता था, उसके फील्ड को देख सकता था, फील्ड खेत, ऑफ राइप कॉर्न, पके हुए उस भुट्टे के फील्ड को देख सकता था, उस नदी को देख सक-, देख सकता था। कहां से? फ्रॉम दिस हाइट, इस ऊंचाई से, जिस, जिस ऊंचाई पर उसका घर था वहाँ से खड़े होके नदी दिख स-, मतलब देख पा सकते थे आप, जो खेत है वो देख सकते थे। कॉर्न के बाद लिखा है कि dotted with flowers, dotted with का मतलब होता है स्कैटर्ड, फैले हुए थे, डॉट है तो डॉट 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 ऐसे फैले होते, तो डॉटेड विद फ्लावर्स, फूलों से भी वो सजा हुआ था, कहीं ना कहीं डॉटेड था। That always promised a good harvest, जो कि हमेशा यही प्रॉमिस्ड करता था कि अच्छी फसल होगी, यानी कि उस राइप कॉर्न पे फ्लावर्स भी लगे हुए थे, तो वो हमेशा यही प्रॉमिस करते थे, उनका यही वादा था कि अच्छी फसल होगी। कहने का मतलब कि खेत और उस फसल को देखकर ऐसा लग रहा था कि बहुत अच्छा कुछ होने वाला है, फसल जो है बहुत अच्छा होने वाला है। क्लियर हो गया?
The only thing the earth needed, the only thing एकमात्र चीज, द अर्थ नीडेड उस पृथ्वी को जरूरत थी, वॉज अ डाउनपोर, एक ठीक मात्रा में बारिश की जरूरत थी। डाउनपोर का मतलब है हैवी रेन, एक हैवी रेन की जरूरत थी, और एटलीस्ट अ शावर, और हैवी रेन ना हो सके तो कम से कम एटलीस्ट अ शावर, कम से कम बरस तो जाए, जैसे शावर होता है कम से कम उतना तो बरसे, इसकी जरूरत थी। Throughout the morning, throughout का मतलब होता है कि जैसे थ्रू आउट द नाइट पूरे रात, तो थ्रू आउट द मॉर्निंग पूरे सुबह लेंचो, अब लेंचो के बाद फिर यहाँ पर देख लीजिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, who knew his fields intimately, excuse me, who क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है, तो ये क्या दिखाता है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये एक एडजेक्टिव क्लॉज बनाता है। लेंचो के बारे में एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देने के लिए ना ये बस ऐसे लगा देते हैं, तो ये लगा हुआ है। मेन तो आपका ये लेंचो सब्जेक्ट है और ये हैड उसका वर्ब हो गया। मेन सेंटेंस यहाँ से है, अगर मैं इसको छोड़ दूँ तो Lencho had done nothing, Lencho ने सुबह से कुछ नहीं किया था। थ्रू आउट द मॉर्निंग का मतलब है सुबह से, पूरे सुबह से लेंचो ने कुछ नहीं किया था। But see the sky, but का मतलब है के सिवाय, एक्सेप्ट, ये लेकिन नहीं है। But see the sky towards the north east, north east की तरफ सिर्फ उसने सुबह से स्काई को ही देखा था, तो स्काई को यानी कि आकाश को देखने के अलावा लेंचो ने कुछ नहीं किया था, ठीक है। अब लेंचो के बारे में यहाँ इंफॉर्मेशन क्या है, हु न्यू हिज फील्ड्स, जो अपने खेतों को जानता था, न्यू, नो मतलब जानना, न्यू सेकेंड फॉर्म है, जानता था, ता था वाली फीलिंग भी देता है पास्ट इंडेफिनिट, जानता था। इंटीमेटली, ये एडवर्ब लगा दिया है, इंटीमेट मतलब क्या होता है, घनिष्ठ, बहुत ही क्लोज, तो इंटीमेटली मतलब क्लोजली, बहुत ही घनिष्ठ रूप से, यानी कि बहुत बेहतरीन तरीके से एक एक इंच को पहचानता था, बहुत ढंग से जानता था अपने खेतों को। तो लेंचो ने क्या किया सुबह से, उसने कुछ नहीं किया सिवाय नॉर्थ ईस्ट की स्काई को देखने के, सुबह से बैठकर बस आकाश पे देखे जा रहा था। क्लियर हो गया? आगे देखिए, now we are really going to get some water woman, तो हो सकता है अपनी वाइफ को ही कह रहा हो वुमेन, यहाँ पर पुरानी इंग्लिश है तो ऐसे लिखते हैं। नाउ अब we are really going to get, going to का इस्तेमाल हम कब करते हैं, जब हम कुछ करने जा रहे हो। जैसे मैं बोलूँ कि I am going to get a lot of money, तो यहाँ गोइंग टू का मतलब यही नहीं कि फिजिकली चल रहे हैं, ऐसा जरूरी नहीं है। गोइंग टू उस वक्त कहा जाता है कि जब कुछ होने जा रहा हो, you know, जैसे मैं बोलूँ कि I am going to get a lot of money, मुझे बहुत सारे पैसे मिलने जा रहे हैं। I am going, I am going to kill you, मैं तुम्हें जान से मारने जा रहा हूँ, तो जरूरी नहीं कि चल के ही जा रहा हूँ। गोइंग टू का मतलब कि अब वो चीज होने जा रहा है, you know. गोइंग टू को अमेरिकन अंदाज में गोना भी कहा जाता है, I am gonna kill you, इस तरीके से। तो now we are really going to get some water, हमें वाकई कुछ पानी मिलने जा रहा है, वुमेन अपनी वाइफ को कहता है। The woman who was preparing supper, the woman वो औरत, फिर यह हु क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है, और ये सेंटेंस क्यों लिखते हैं ये लोग, इस वुमेन के बारे में एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, एडजेक्टिव क्लॉज है ये। वो औरत जो, या हु मतलब जो, वाज प्रिपेयरिंग सपर, वो सपर बना रही थी। सपर का मतलब जो शाम को जो खाना वाना होता है उसे सपर कहते हैं, हालाँकि आजकल तो कोई बोलता नहीं है, सपर है।
थोड़ा सा और रात हो गया तो डिनर तो सबको पता ही है। तो वो शाम का खाना बना रही थी, रिप्लाइड, तो उस औरत ने रिप्लाई किया, यस गॉड विलिंग, भगवान की इच्छा। जब लेंचो ने कहा कि अब तो हमें बहुत सारा पानी मिलने जा रहा है, तो वो औरत, उसकी पत्नी ने जो कि खाना बना रही थी, उसने कहा कि हाँ हाँ भगवान की इच्छा है कि भगवान जो चाहे, God willing. The older boys were working in the field. Older boys, तो उनके जो बड़े लड़के थे, वर वर्किंग, पास्ट कंटिन्यूअस, वो काम कर रहे थे फील्ड में, खेत में काम कर रहे थे। वाइल, वाइल मतलब जबकि, the smaller ones were playing near the house, लेकिन जो छोटे थे वो खेल रहे थे नियर द हाउस, घर के पास। Until the woman called to them all, कब तक खेल रहे थे? अनटिल का मतलब होता है उस वक्त तक जब तक कुछ और ना हो जाए, तब तक खेल रहे थे जब तक कि उसकी माँ ने, उस औरत ने called to them. Actually call के बाद टू अधिकतर आता नहीं, जैसे मैं तुम, अब मैं आपको बुला रहा हूं तो मैं क्या बोलूंगा, आई एम कॉलिंग यू, इसमें टू नहीं आता है। लेकिन अगर कॉल के बाद टू आ रहा है तो ये बुलाना कुछ ऐसा हो जाएगा, ओए चिंटू वो कहाँ है, आजा। इस तरीके से जब किसी को बुलाते हैं तो कॉल में टू लगाते हैं, यानी कि जोर से चिल्लाकर जो बुलाते हैं तो फिर हम कॉल के साथ टू लगा सकते हैं। ठीक है जी। The woman call to them all, उन सबको जो काम कर रहे थे फील्ड में और जो खेल रहे थे सबको बोला, अरे आ जाओ आ जाओ खाना खा लो, कम फॉर डिनर, आ जाओ डिनर के लिए आ जाओ। It was during the meal, अब ये बिल्कुल मील यानी कि जो भोजन था, मील मतलब क्या होता है, ब्रेकफास्ट लंच डिनर, ये सब मील कहलाते हैं। तो डिनर वाला समय था तो मील का समय था, ड्यूरिंग का मतलब दरमियान, तो उसी के दौरान जस्ट एज, आगे देखते हैं। अच्छा यहाँ पर कॉमा पे भी ध्यान दीजिए, just as during the meal that, अब दैट से हमारा सेंटेंस होगा, बीच में कॉमा के बाद ना कुछ छोटे आइटम मिल दिख जाते हैं, तो just as Lencho had predicted, यानी कि जैसा कि लेंचो ने प्रिडिक्ट किया था, प्रिडिक्ट मतलब भविष्यवाणी की थी कि आज तो बहुत पानी आएगा, तो उसी को यहां पर कॉमा के बीच में कर दिया है। आगे देखिए, तो लेंचो हैड प्रिडिक्टेड, तो दैट, वहां दैट था ना कि that big drops of rain began to fall, कि बारिश के बड़े बड़े ड्रॉप्स बिगेन टू फॉल, गिरने लगे। बिगिन मतलब शुरू करना होता है, तो बिगेन उसका सेकेंड फॉर्म हो गया। इसकी जगह पे स्टार्टेड भी कह सकते हैं कि big drops of rain started falling, गिरने लगे। इन द नॉर्थ ईस्ट, यानी कि नॉर्थ ईस्ट में huge mountains of clouds, huge बड़े बड़े बादलों के चट्टान, पहाड़ जैसे जो बादल थे, कुड बी सीन, देखे जा सकते थे, अप्रोचिंग, आते हुए। अप्रोच मतलब होता है किसी के पास आना, ऐसे अप्रोच करना। द एयर वाज फ्रेश, जो हवा जो था वो बहुत ही फ्रेश था, एंड स्वीट, बहुत ही स्वीट। स्वीट मतलब अच्छा भी होता है, जरूर नहीं कि मीठा ही हो, अच्छा भी होता है। द मैन वेंट आउट, वो आदमी यानी कि जो लेंचो था वो बाहर गया, for no other reason than to have the pleasure of the feeling the rain on his body. आहा हा, The man went out, आदमी बाहर गया, फॉर नो अदर रीजन, और किसी कारण के लिए नहीं गया। देन, देन मतलब उसके अपेक्षा दिखाता है ना कि ये कारण कोई और कारण नहीं था, बल्कि क्या कारण था, to have the pleasure of feeling. Pleasure का मतलब होता है कि आनंद वाली जो फीलिंग होती है of the rain on his body, यानी कि बारिश की जो प्लेजर वाली फीलिंग है अपने शरीर पर लेने के लिए वो बाहर गया। घुमा के लिखा है, कहने का मतलब समझ गए कि लेंचो बाहर गया और वो अपने शरीर पर उस बेहतरीन फीलिंग को एक्सपीरियंस कर रहा था। तो यही कारण था बाहर जाने का, और कोई कारण नहीं था। And when he returned he exclaimed, और जब, व्हेन का मतलब जब, ही रिटर्न्ड पास्ट इंडेफिनिट है, जब वो वापस आया, ही एक्सक्लेम्ड, एक्सक्लेम्ड अगर आप खुश हैं और चिल्लाकर बोले तब भी एक्सक्लेम्ड है, आप गुस्से में हैं चिल्लाकर बोले तब भी एक्सक्लेम्ड है, आप दुखी हैं एक्सक्लेम तो आपको पता ही है, जो आप पढ़ेंगे ना एक्सक्लेमेटरी वाला तो आपको समझ में आ जाएगा। These aren't rain drops falling from the sky, उसने चिल्लाकर खुश होकर बोला अरे ये रेन ड्रॉप्स नहीं है, ये बारिश की बूंदें नहीं है, फॉलिंग फ्रॉम द स्काई जो आकाश से गिर रही हैं ये बारिश की बूंदें नहीं है, दे आर न्यू कॉइन्स, ये तो नए सिक्के हैं, ये सिक्के हैं। The big drops are 10 cent, जो बड़ी बड़ी बूंदे हैं वो 10 सेंट हैं, 10 सेंट पीसेस, सेंट मतलब पैसों को सेंट भी वहां कहते हैं जो सिक्के हैं, तो ये 10 सेंट है पीसेज में, and the little ones are 5, और छोटे बूंदे हैं वो 5 सेंट के पीसेज हैं। इस, इतना वो खुश हो गया था कि बारिश के बूंदों को पैसा, पैसों में काउंट करने लगा। आगे देखते हैं। With a satisfied expression he regarded the field. देखिए ये सब प्रेपोजिशनल फ्रेज कहलाते हैं कि with a satisfied expression, expression के लिए सेटिस्फाइड आया, ये एडजेक्टिव हो गया, ये प्रेपोजिशन हो गया। तो सेटिस्फाइड का मतलब क्या होता है? संतुष्ट। एक्सप्रेशन मतलब कि आपके चेहरे की बनावट, तो बड़े ही संतुष्ट, क्या हा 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 अब तो बारिश आ गई है, उस संतुष्ट चेहरे की एक्सप्रेशन के साथ ही रिगार्डेड द फील्ड। रिगार्ड का मतलब बहुत मतलब है, बट एक घूरना भी होता है। उसने अपने खेत को घूरा। कौन सा फील्ड? ऑफ राइप कॉर्न, जो पके हुए मकई का जो खेत था उसको घूरा। विद इट्स फ्लावर, जो अपने फ्लावर्स के साथ भी कॉर्न पे फ्लावर्स लगे हुए, लगे हुए थे उसको घूरा। फिर कॉमा है, draped in curtain of rain, जो कि ड्रेप्ड था, लपेटा हुआ था, इन कर्टेन ऑफ रेन, ऐसा लग रहा था कि बारिश के पर्दे में लपेटा हुआ है, उसको उसने निहारा बहुत ही सेटिस्फाइड एक्सप्रेशन के साथ। But suddenly a strong wind began to blow, लेकिन अचानक ही एक बहुत ही तेज हवा बिगेन टू ब्लो बहना शुरू हो गया, यानी कि बहुत तेज जोर से हवाएं बहने लगी। And along with the rain, और बारिश के साथ, अलोंग विद का मतलब होता है के साथ, तो along with the rain very large hail stones began to fall. Large बड़े बड़े हेल स्टोन यानी कि ओले। देखिए एक हेल स्टोन होता है और एक हेल स्टॉर्म होता है।
तो हेल स्टोन का मतलब है कि वो मतलब बर्फ के बने हुए पत्थर, यानी कि जो ओले हैं। और हेल स्टॉर्म का मतलब कि पूरा बारिश के साथ जो ओले पड़ रहे हैं। तो अलग ओले कहने हैं तो हेल स्टोन कह सकते हैं, और बारिश के साथ ओले कहने तो हेल स्टॉर्म कह सकते हैं, ये फर्क। तो very large hail stones began to fall, बड़े बड़े जो ओले थे वो गिरने लगे। These truly did resemble new silver coins, और ये जो चीजें थी ट्रूली वाकई ही did resemble, resemble का मतलब होता है कि वैसा एकदम दिखना, आपकी तरह अगर मैं दिखूँगा तो मैं आपको रिजेंबल कर रहा हूं, तो वाकई ही डिड लगा है ना, प्रेशर दे रहा है, एम्फेटिक है कि वाकई वो दिखते थे न्यू सिल्वर कॉइन्स, जैसे सिल्वर के कॉइन्स हो नए नए। The boys exposing themselves to the rain ran out to collect the frozen pearls. देखिए द बॉयज, बॉयज के बाद कॉमा है, कॉमा पे ध्यान दीजिए, अगर आप बिगिनर्स है ना तो तोड़ना मैं आपको सिखा रहा हूं। बॉयज क्या है आपका सब्जेक्ट है, कॉमा के बाद छोड़ दीजिए, सब्जेक्ट के बाद हमें क्या चाहिए, वर्ब चाहिए। बॉयज रैन आउट, ये आपका वर्ब है। जो लड़के थे वो भागे, रैन आउट बाहर भागे, क्या करने के लिए, टू कलेक्ट, इसे बोलते हैं हम इन्फिनिटिव, पर्पस को दिखाता है। यहाँ टू कोई प्रेपोजिशन नहीं है, टू के बाद ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म देख रहे हैं, इन्फिनिटिव है, ये दिखाता है क्या करने के लिए। तो भागे टू कलेक्ट, यानी कि कलेक्ट करने के लिए, जमा करने के लिए, द फ्रोजन पर्ल्स, पर्ल्स मतलब क्या है, मोती, फ्रोजन का मतलब है जमा हुआ, ये एडजेक्टिव है। तो उस जमे हुए मोतियों को, यानी कि उस ओले को ऐसा कहा गया है कि मोतियों की तरह लग रहे थे ना, तो जमे हुए पर्ल्स को कलेक्ट करने के लिए जो बॉयज है वो बाहर भागे। अब बॉयज के बारे में कुछ कहा जा रहा है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन क्या है, exposing themselves to the rain. ये जो आईएनजी है ना, इसको बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल, ये भी एडजेक्टिव का काम करता है अगर ये फ्रेज बना रहा है, ठीक है, और नहीं भी फ्रेज बना रहा है तो पार्टिसिपल जो है वो एडजेक्टिव ही होता है। तो exposing themselves to the rain, वो लड़के जो अपने आप को रेन में एक्सपोज कर रहे थे, बारिश को अपने पे आने दे रहे थे, एक्सपोज का मतलब होता है खुद को एकदम उजागर कर देना कि आओ भाई मैं एक्सपोज्ड हूं, तो वो भागे। एक्चुअली कैसे घुमा के लिखा जाता है, बस मैं आपको ये सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। एनीवेज, अगर आप बोर हो जाए तो लिख दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, तो मैं इतना एक्सप्लेन नहीं करूंगा। It is really getting bad now, it is really getting bad, getting bad, you know, getting bad का मतलब कि बुरा हो रहा है, वाकई अब बहुत ही बुरा हो रहा है। एक्सक्लेम्ड द मैन, आदमी ने फिर कहा, एक्सक्लेम्ड है, अब गुस्से में कहा होगा या दुखी होकर कहा होगा कि वो हो तो बहुत ही बुरा हो रहा है। I hope it passes quickly, मैं उम्मीद करता हूँ कि फटाफट ये सब पास हो जाए, यानी कि ओले सोले खत्म हो जाए fast. It did not pass quickly, लेकिन ये क्विकली नहीं गया, डिड नॉट पास्ट इंडेफिनिट है। For an hour the hail rained on the house, एक घंटे तक, फॉर का मतलब है तक है, एक घंटे तक वो जो हेल है, वो जो ओले हैं, रेन्ड, वो बरसते रहे, ऑन द हाउस, घर पर, द गार्डन यानी कि उस गार्डन में, द हिल साइड पहाड़ियों की तरफ, उनके साइड पर, द कॉर्न फील्ड मकई के खेत में, ऑन द होल वैली पूरी घाटी में वो एक घंटे तक बरसते रहे। द फील्ड वाज वाइट, जो फील्ड था, जो खेत था, वो पूरा वाइट था, as if covered with the salt. As if का मतलब है कि मानो की, मानो कि कवर्ड विद द सॉल्ट, कि नमक से वो कवर्ड हो।
एकदम ढक गए हो नमक से, इस तरीके से पूरा का पूरा फील्ड कवर हो गया था उस ओलो ओलो से। Not a leaf remained on the trees, पेड़ पर यानी कि जितने भी पेड़ थे वहां पर एक भी पत्ता नहीं था जो बचा हुआ हो। रिमेन का मतलब बचा होना, not a leaf कोई भी पत्ता, रिमेन्ड कोई रिमेन नहीं था, बचा हुआ नहीं था on the trees. The corn was totally destroyed, और जो मकई था वो पूरा का पूरा डिस्ट्रॉयड हो चुका था, यानी कि बर्बाद हो चुका था। The flowers were gone from the plants, पौधों से फ्लावर्स जा चुके थे। Lencho soul was filled with sadness, Lencho का जो सोल था यानी कि लेंचो की जो आत्मा थी, वाज फिल्ड, वो भरा हुआ था, विद सैडनेस, वो उदासी से भरा हुआ था। When the storm had passed, जब स्टॉर्म चला गया, he stood in the middle of the field, वो खड़ा हो गया खेत के बीच में, and said to his sons, और अपने बेटों से कहा, a plague of locust, plague का मतलब यहाँ पर दल की बात है, ग्रुप की बात है, वैसे तो प्लेग महामारी भी होता है। A plague of locust, locust का मतलब क्या है, जो टिड्डे होते हैं, राम जी के घोड़े, तो जो टिड्डे हैं कि जो टिड्डों का जो दल है, would would have left more than this, कि टिड्डों के जो दल जब आते हैं तो वो भी इससे ज्यादा छोड़ दिए होते, वुड हैव लेफ्ट, अगर उनका भी अटैक होता तो वुड हैव लेफ्ट, थोड़ा कंडीशनल दिखाया गया है कि वो भी इससे ज्यादा छोड़ दिए होते। The hail has left nothing, लेकिन ये जो ओले हैं इन्होंने तो कुछ भी नहीं छोड़ा, हैज लेफ्ट छोड़ा, नथिंग कुछ नहीं छोड़ा। This year we will have no corn, इस साल वी विल हैव, ये विल हैव क्या है, फ्यूचर के पोजीशन को दिखाता है कि हमारे पास होगा, नो कॉर्न, हमारे पास कोई भी मकई नहीं होगा, मक्का नहीं होगा। That night was a sorrowful one, वो जो नाइट था, वो जो रात थी, वो बहुत ही दुख भरी रात थी। All our work for nothing, हमारा जो सारा का सारा काम है फॉर नथिंग, फॉर नथिंग एक, एक आता है मुहावरे टाइप में, इसका मतलब होता है कि बेकार, हमारा सारा का सारा जो काम है वो बेकार हो गया। There is no one who can help us, there is no one, कोई भी ऐसा नहीं है, हु कैन हेल्प अस, जो हमारी मदद कर सकता है। We will all go hungry, go hungry, go mad, जैसे गो मैड मतलब पागल हो जाना, तो गो हंग्री का मतलब है कि एकदम भूखे रहना। We will, we all, we will all go hungry this year, इस साल हम सारे के सारे भूखे ही रहेंगे। हाँ हाँ हाँ, आगे देखते हैं। But in the hearts of all, but in the hearts of all who lived in that solitary houses, पहले इसको देखते हैं। बट लेकिन इन द हार्ट्स, दिलों में, ऑफ ऑल, उन सब के दिलों में, हु है रिलेटिव प्रोनाउन, कौन से हुए सब, हु लिव्ड जो रहते थे, in that solitary house, solitary का मतलब है एकांत, अकेले में जो घर है, उस अकेले हाउस में जो रहते थे, in the middle of the valley, house के बारे में बता रहा है कि वो हाउस जो कि कहाँ था, उस घाटी के बीच में था। ये इन क्या है, प्रेपोजिशन है, और in the middle of the valley पूरा एक फ्रेज है, प्रेपोजिशनल फ्रेज है, और ये भी दो काम करता है, एडवर्ब का भी काम करता है और एडजेक्टिव का भी काम करता है। तो हाउस के बारे में बता रहा है, नाउन के बारे में बताएगा तो एडजेक्टिव हो जाएगा और वर्ब के बारे में बताएगा तो एडवर्ब हो जाएगा।
जो वो घर जो कि उस घाटी के बीच में था, तो उस घर में रहने वाले जितने भी लोग थे सबके दिलों में, in the hearts of all there was a single hope, एक सबके दिलों में एक उम्मीद की किरण थी, हेल्प फ्रॉम गॉड, भगवान से मदद। सबके दिलों में एक ही आशा की किरण थी कि भगवान से मदद। अब आगे देखते हैं। Don't be so upset, upset मत हो, डोंट बी मत हो, सो अपसेट, सो मतलब और भी ज्यादा, यानी कि बहुत अपसेट मत हो। Even though this seems like a total loss, देखिए इवन दो आ जाए, ऑल दो आ जाए, चाहे दो आ जाए, ये कब आता है? जब दो चीज हमें दिखाना होता है, एक बुरा है तो एक अच्छा, एक अच्छा है तो एक बुरा है। ऐसे मैं बोलूं कि even though I am fat, हालाँकि मैं मोटा हूँ, yet I can run faster than you, फिर भी मैं तुमसे तेज दौड़ सकता हूँ। तो कॉन्ट्रास्ट हो गया ना, कहाँ मोटा कहाँ तेज दौड़ना, दो अलग चीजों को दिखाने के लिए लगाया जाता है। तो इवन दो भले ही, दिस सीम्स, इसको देखकर ऐसा लगता है या लग रहा है, दोनों फीलिंग देता है, लाइक अ टोटल लॉस, भले ही ये टोटल लॉस लग रहा हो, रिमेंबर याद रखो, no one dies of hunger, कोई भूख से नहीं मरता है। That's what they say, that's what they say, they say मतलब कि ऐसा ही कहा जाता है, ये वो लोग कहते हैं, यानी कि ऐसा ही कहा जाता है। No one dies of hunger, कोई भूख से नहीं मरता है। ऑल थ्रू द नाइट, पूरे रात, लेंचो थॉट, लेंचो ने सोचा, only of his one hope, अपने सिर्फ एक होप के बारे में, एक आशा के बारे में। वो क्या था आशा? द हेल्प ऑफ गॉड, भगवान की मदद। हुज आईज, जिसकी आँखें, as he had been instructed, जैसा कि उसको हमेशा इंस्ट्रक्ट किया गया था, he had been instructed, past perfect का पैसिव है ये, उसको इंस्ट्रक्शन जो मिली थी कि हुज आईज, भगवान की जो आँखें हैं, सी एवरीथिंग, वो सब कुछ देखती है, even what is deep in one's conscience, यहाँ तक कि वो भी देख लेती है, व्हाट इज डीप, क्या गहरा है, इन वंस कंसाइंस, कंसाइंस मतलब उसकी सोल, अंतरात्मा में जो कितना गहरा छुपा हुआ है उसको भी भगवान की आँखें देख लेती है भाई। Lencho was an ox of a man, ये थोड़ा मुहावरा भी दे देते हैं बीच बीच में। ऑक्स ऑफ अ मैन का मतलब है हार्ड वर्किंग। लेंचो बहुत ही हार्ड वर्किंग था, वर्किंग लाइक एन एनिमल, वो मतलब एनिमल की तरह काम करता था इन द फील्ड, खेतों में, but still he knew how to write, लेकिन फिर भी उसे पता था कि कैसे लिखते हैं, यानी कि उसे लिखना आता था। हाउ टू का इस्तेमाल कब करते हैं, जैसे कि I know how to make tea, मुझे पता है चाय बनाना, यानी कि I know how to make tea, उसे लिखना आता था। द फॉलोइंग संडे, फॉलोइंग मतलब आने वाले Sunday, at day break, day break का मतलब सुबह सुबह, जब दिन फटता है, जब सूरज निकलता है, day break, he began to write a letter. तो अच्छा, फॉलोइंग संडे, जब वो संडे आया, अगला जो संडे आया, नेक्स्ट संडे को फॉलोइंग संडे है, अगले संडे जब सुबह सुबह हुआ, he began to write a letter, उसने एक पत्र लिखना शुरू किया, विच ही हिमसेल्फ, जो जिसे वो खुद, विच मतलब क्या है, लेटर के बारे में विच कह रहा है, रिलेटिव प्रोनाउन है, जिसे वो खुद वुड कैरी, वुड कैरी मतलब कि ले जाएगा, उसे ढोएगा, ले जाएगा, पास्ट है इसलिए विल की जगह वुड आ गया है, उसे ले जाएगा to town and place place in the mail, और उसे मेल बॉक्स में प्लेस कर देगा, रख देगा। It was nothing less than a letter to God, और ये कुछ नहीं था less than a letter to God, बस भगवान के नाम एक पत्र था और कुछ भी नहीं था। गॉड, ही रॉट, उसने लिखा, भगवान, if you don't help me, अगर तुम मेरी मदद नहीं करोगे, कंडीशनल सेंटेंस है ये फ्यूचर वाला, if you don't help me my family and I will go hungry this year, मैं और मेरा जो परिवार है वो पूरे साल भूखे रह जाएँगे। I need a hundred pesos, मुझे हंड्रेड पेसोस की जरूरत है, in order to sow my field again. In order to का मतलब है पर्पस को दिखाता है, किस लिए, तो इन ऑर्डर टू, जैसे in order to learn English, अंग्रेजी सीखने के लिए, वैसे in order to sow, sow का मतलब बोना, माई फील्ड अगेन, मेरे खेत को फिर से बोने के लिए मुझे हंड्रेड पेसोस की जरूरत है। And to live until the crop comes, और जब तक कि नई फसल ना आ जाए तब तक जी-, जीवित रहने के लिए मुझे हंड्रेड पेसोस की जरूरत है। Because the hail storm blah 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 blah, पूरी कहानी लिखी, क्योंकि ये जो हेल स्टॉर्म है, ये जो ओले भरी जो बारिश है, उसने blah blah blah, dash dash का मतलब है कि पूरी कहानी लिख दी होगी। ही रॉट टू गॉड, उसने भगवान को, अच्छा ही रॉट उसने लिखा to God on the envelope, envelope पे उसने लिखा टू गॉड, यानी कि किसको जाएगा लेटर, तो गॉड को जाएगा। अच्छा, इसको एनवेलप कई लोग पढ़ते हैं, बट, अ, सही लेवल पे देखिए तो एनवेलप पढ़ा, पढ़ा जाता है, तो मैं थोड़ा उस लेवल से पढ़ रहा हूँ। तो एनवेलप पे उसने लिखा टू गॉड, यानी कि भगवान को, पुट द लेटर इनसाइड, रख दिया लेटर को अंदर, एंड स्टिल ट्रबल्ड, और अभी भी ट्रबल्ड था, परेशान था। वेंट टू टाउन, टाउन गया, at the post office, post office में ही प्लेस्ड अ स्टैम्प, उसने स्टैम्प लगाया ऑन द लेटर, लेटर पर, and dropped it into the mail box, और मेल बॉक्स में उसको ड्रॉप कर दिया। इनटू प्रेपोजिशन मोशन के लिए आता है, ऐसे मेल बॉक्स में चला गया, रख दिया तो इनटू आ गया। One of the employees, employees यानी कि जो वहाँ काम कर रहे थे उनमें से एक, वन ऑफ जब भी आएगा तो इधर प्लूरल आएगा, जितने भी एम्प्लॉइज काम कर रहे थे उनमें से एक, हु वाज अ पोस्टमैन, ये हु क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है, ये एडजेक्टिव क्लॉज बना रहा है, उस एम्प्लॉइज के बारे में बता रहा है, उनमें से हु वाज अ पोस्टमैन जो कि पोस्टमैन था, and also helped at a post office, और जो पोस्ट ऑफिस पे हेल्प भी करता था, प्लस पोस्टमैन भी था। वेंट टू हिज बॉस, वो अपने बॉस के पास गया, लाफिंग, हंसता हुआ, प्रेजेंट पार्टिसिपल, हंसता हुआ, हार्टली, हार्टली का मतलब एकदम दिल खोल के हंसता हुआ, and showed him the letter to God, और उसको दिखाया वो लेटर जो कि भगवान के नाम था। Never in his career as a postman had he known that address. Never in his career, अपने पूरे करियर में एज अ पोस्टमैन, पोस्टमैन के रूप में उसका जो करियर रहा है उसमें कभी भी had he known that address, उसने कभी ये एड्रेस जाना ही नहीं था कि कुछ ऐसा भी एड्रेस है, भी किस एड्रेस पे भेजेगा, लेटर टू गॉड है तो कहाँ जाएगा पत्र, वो ये एड्रेस उसने कभी सुना नहीं था। द पोस्ट मास्टर, और उसके पोस्ट मास्टर के बारे में लिखा है कि फैट, एक मोटा आदमी था, एमिएबल यानी कि बहुत ही फ्रेंडली था, फेलो बहुत ही एमिएबल व्यक्ति था, फेलो मतलब व्यक्ति। Also broke out laughing, break out laughing का मतलब वो भी हंसने लगा, जैसे कि ब्रेक आउट, जैसे फायर ब्रोक आउट, आग लग गई, तो लाफिंग में ब्रेक आउट का मतलब है कि एकदम हंसने में एकदम क्या बोलते हैं, इन्वॉल्व हो गया, हंसने लगा। But almost immediately he turned serious, लेकिन ऑलमोस्ट इमीडिएटली यूँ समझ लो कि बस तुरंत ही ही टर्न्ड सीरियस, वो सीरियस में तब्दील हो गया। And tapping the letter on the desk, tap मतलब होता है ऐसे टैप करना, तो डेस्क पर लेटर को ऐसे टैप करते हुए रखते हुए कमेंटेड, uh, उसने कमेंट किया, what faith, क्या विश्वास है, I wish I had the faith, मैं इच्छा करता हूं, काश, I wish का मतलब काश, I had the faith, मुझमें ये विश्वास होता, ऑफ the man, जो कि आदमी का विश्वास है, who wrote this letter, जिसने इस लेटर को लिखा है, काश मुझमें विश्वास होता। जैसे बोलते हैं ना I wish I were a king, काश मैं एक राजा होता, उसी तरीके से I wish I had the faith, या हैड पोजीशन को दिखा रहा है। जैसे अगर आपके पास कार नहीं तो आप बोलेंगे I wish I had a car, काश मेरे पास एक कार होती। आपकी गर्लफ्रेंड नहीं तो आप बोलेंगे I wish I had a girlfriend. अगर आपके पास फलाने लड़की का नंबर नहीं तो बोलेंगे I wish I had the number of that girl. तो बहुत अच्छा स्पोकन में भी चलता है। Okay, letter starting up a correspondence with a god. Surprise में कह रहा है कि स्टार्टिंग अप, स्टार्टअप का मतलब तो शुरू करना, कि एक शुरू कर किया बंदे ने कॉरेस्पॉन्डेंस विद गॉड। कॉरेस्पॉन्डेंस मतलब पत्र व्यवहार, पत्र के थ्रू अगर व्यवहार करते हैं तो कॉरेस्पॉन्डेंस, कि भगवान के साथ जो कॉरेस्पॉन्डेंस कर रहा है, जो पत्र व्यवहार कर रहा है, क्या भरोसा है भाई। So in order not to shake the writer's faith in God, in order to और in order not to, in order to का मतलब करने के लिए, जैसे in order to learn English, अंग्रेजी सीखने के लिए, और in order not to be not to be hesitant, in order not to be bad, यानी कि ऐसा ना होने के लिए। मैं बोलूं कि in order not to be bad, बुरा ना बनने के उद्देश्य से, तो उसी प्रकार in order not to shake the writer's faith in God, यानी कि राइटर का, जिसने चिट्ठी को लिखा है, जो लेंचो है, उसका जो फेथ है भगवान में, उसके फेथ को, उसके भरोसे को शेक ना करने के उद्देश्य से, हिलाने के हिला, ना हिलाने के उद्देश्य से, कहने का मतलब उसका भरोसा ना तोड़ने के उद्देश्य से। हिंदी करना मुश्किल हो जाता है। The post master came up with an idea, post master के दिमाग में एक आइडिया आया। कम अप विद आप इस्तेमाल करते खासकर आइडिया वगैरह के लिए कि I came up with an idea, मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। तो क्या आइडिया था कि आंसर द लेटर, चलो भाई लेटर का उत्तर देते हैं। इसने भगवान के नाम लेटर लिखा है, ऐसा कोई एड्रेस है नहीं कि हम भगवान को भेजे, तो हम ही बन जाते हैं भगवान का वो, और यहां से हम भगवान बनकर उसको आंसर देते हैं। But when he opened it, जब उसने खोला, it was evident, बिल्कुल क्लियर था, that to answer it he needed something more than a goodwill, ink and paper. ये बिल्कुल जाहिर था, खोलते ही बिल्कुल एविडेंट था, एविडेंट मतलब जाहिर सी बात थी, दैट टू आंसर, आंसर करने के लिए, it, it मतलब लेटर, लेटर को आंसर करने के लिए ही नीडेड, उसे आवश्यकता थी समथिंग मोर देन गुडविल। एक जो गुडविल होता है कि बहुत ही दया भावना से लिख दो, तो गुडविल से भी ज्यादा उसे कुछ चाहिए था, इंक और पेपर से भी ज्यादा उसे कुछ चाहिए था।
But he stuck to his resolution. ठीक है, उसने पढ़ लिया, उसे पैसे तो चाहिए थे कि भाई अगर आंसर देगा तो पैसे भी भेजने पड़ेंगे, तो ये तो चाहिए था। But he stuck to, stick to का मतलब होता है कि किसी चीज से चिपके रहना। जैसे I stick to my decision, मैं अपने डिसीजन से चिपका रहता हूं, तो स्टिक का स्टक हो गया। He stuck to his resolution, उसका जो फैसला था, जो रेजोल्यूशन था, जो उसने एक उपाय निकाला था, उस उपाय से टिका रहा, अड़िग रहा। He asked for money from his employees. Asked for एक फ्रेजल वर्ब, इसका मतलब होता है मांगना। उसने अपने एम्प्लॉयज से कुछ पैसे मांगे। He himself gave part of his salary. He himself, उसने स्वयं ही अपने सैलरी का कुछ हिस्सा दिया। And several friends of his, और उसके और भी जो दोस्त थे, were obliged to give something for an act of charity. वो भी ओब्लाइज्ड थे। वो भी ओब्लाइज्ड का मतलब है कि वो भी एक तरीके से इस काम को करने के लिए ओब्लाइज्ड थे। हिंदी क्या बोलूँ, कृतज्ञ थे या बाधित थे कि चैरिटी में चलो हम भी कुछ देते हैं। It was possible for him to gather together, it was impossible for him, ये असंभव था उसके लिए, टू गैदर, गैदर मतलब इकट्ठा करना, टुगेदर द हंड्रेड पेसो, एक साथ हंड्रेड पेसोस को इकट्ठा करना उसके लिए इम्पॉसिबल था। So he was able to send the farmer only a little more than half. He was able to, able to मतलब सक्षम था वो, सेंड द फार्मर, फार्मर को भेजने में सक्षम था, कितना, only a little more than half. Hundred pesos का जो हाफ होता है फिफ्टी, तो फिफ्टी से ज्यादा, बस फिफ्टी पचास पेसोस से कुछ ज्यादा भेजने में वो सक्षम था। He put the money in an envelope, envelope में उसने पैसों को रखा, एड्रेस टू लेंचो, लेंचो को एड्रेस किया यानी कि उसके एड्रेस पे भेजा, and with it a letter containing only a single word as a signature. और विद इट यानी कि उस पैसों के साथ अ लेटर, एक लेटर भी भेजा, कंटेनिंग, कंटेन का मतलब कि उसमें क्या कंटेन था, क्या था लेटर में, ओनली अ सिंगल वर्ड, एक सिंगल वर्ड था, एकमात्र वर्ड था, एज अ सिग्नेचर, सिग्नेचर के रूप में, साइन के रूप में एक वर्ड था, वो क्या था, गॉड, यानी कि गॉड तुम्हें ये पैसा भेज रहा है। आगे देखते हैं। द फॉलोइंग संडे, अगले Sunday Lencho came a bit earlier, Lencho आया, अ बिट अर्लियर का मतलब कि थोड़ा जल्दी आ गया, बिट मतलब जरा सा, जरा सा जल्दी आ गया, देन यूजुअल, यूजुअल का मतलब जो अक्सर जो आता था उससे जल्दी आ गया, टू आस्क, पूछने के लिए आया कि if there was a letter for him, कि क्या उसके नाम का कोई लेटर था। It was the postman himself, ये पोस्टमैन खुद था, who handed the letter to him, जिसने उसको लेटर हैंड ओवर किया, वाइल द पोस्टमास्टर, जबकि जो पोस्टमास्टर था, experiencing the contentment of a man, तो पोस्टमैन ने उसको लेटर दिया कि हाँ भाई तेरे नाम का लेटर है लेंचो, ये ले लेटर। और जो पोस्टमास्टर था, एक्सपीरियंसिंग, वो अनुभव कर रहा था, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, अनुभव करते हुए द कंटेंटमेंट यानी कि संतुष्टि ऑफ अ मैन, उस आदमी की संतुष्टि, who has performed a good deed, जिसने एक अच्छा काम परफॉर्म किया हो। तो पोस्टमास्टर ने एक अच्छा काम किया ना, सबसे पैसे इकट्ठे करके लेंचो को भेजा, तो उस जो एक अच्छा काम करने वाला आदमी कैसा संतुष्ट महसूस करता है, उस संतुष्टि को महसूस करता हुआ लुक्ड, On from his office, उसने अपने ऑफिस से देखा। तो समझ में आ रहा है, ये पोस्टमास्टर आपका सब्जेक्ट है और लुक्ड इसका वर्ब है, बाकी जो कॉमा है ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, पोस्टमास्टर के बारे में एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा है, इसलिए सेंटेंस बड़ा है। तो उसने देखा, Lencho showed not the slightest surprise, Lencho ने दिखाया नॉट द स्लाइटेस्ट सरप्राइज, जरा सा भी सरप्राइज नहीं दिखाया, उसके चेहरे पे जरा सा भी ये नहीं था कि अच्छा भगवान ने मेरे को पैसे भेजे, थोड़ा भी सरप्राइज नहीं था। ऑन सीइंग द मनी, पैसों को देखकर थोड़ा भी सरप्राइज नहीं था। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, ऐसा उसका विश्वास था, उसे विश्वास था कि मुझे पैसे मिलेंगे। जब पैसा देखा तो उसे लगा ये क्या है, पैसे तो पैसे मैंने मांगे हैं, मुझे मिल गए। बट ही बिकेम एंग्री, लेकिन वो गुस्से में आ गया। When he counted the money, जब उसने पैसों को गिनना शुरू किया, जब उसने गिने वो गुस्से में आ गया। God couldn't have made a mistake, God ऐसा मिस्टेक नहीं किए होंगे। कुडंट हैव का मतलब है कि अंदाजा लगा रहे कि ऐसा गॉड ने तो मिस्टेक नहीं किया होगा, भगवान ने गलती नहीं किया होगा, नहीं कर सकते थे ऐसी गलती। Nor could he have denied Lencho what he had requested, और ना ही उन्होंने लेंचो को डिनाइड किया होगा जो मैं, जो उसने रिक्वेस्ट किया है। यानी कि लेंचो ने पैसों, हंड्रेड पैसों के लिए रिक्वेस्ट किया था, तो पैसे कम थे, तो उसे देखकर लेंचो जो है गुस्से में आया और ये सोच रहा है कि गॉड तो ऐसा नहीं कर सकते हैं। Immediately Lencho went up to the window, तुरंत ही Lencho went up to the window, window के पास गया, to ask for paper and ink, एक पेपर और एक इंक यानी कि जो कलम है वो मांगने के लिए गया। On the public writing table, जो पब्लिक राइटिंग टेबल होता है जिसपे लिखते हैं, वहां पर ही स्टार्टेड टू राइट, उसने लिखना शुरू किया। With much wrinkling of his brow, brow मतलब आईब्रोज और रिंकल मतलब ऐसे सिकुड़ लेना, तो विद मच रिंकलिंग काफी ज्यादा उसने आईब्रो को सिकोड़ लिया था, यानी कि काफी ज्यादा वो गुस्से में था, यू नो स्काउल कर रहा था। Caused by the effort he had to make to express his ideas, और ये आईब्रोज क्यों सिकुड़े थे? कॉज्ड जो उत्पन्न हुए थे बाय द एफर्ट, उस प्रयास से उत्पन्न हुए थे। He had to make, had to मतलब उसे करना पड़ा, he had to make to express, वो जो प्रयास उसे करना पड़ा टू एक्सप्रेस हिज आइडियाज, अपने आइडियाज को एक्सप्रेस करने के लिए, कुछ लिख रहा होगा तो काफी सोच रहा होगा कि क्या लिखूं, तो सोचने के लिए उसने आईब्रोज को सिकुड़ लिए। व्हेन ही फिनिश्ड, जब उसने फिनिश किया, he went to the window, वो विंडो के पास गया, टू बाय अ स्टैम्प, एक स्टैम्प को खरीदने के लिए, विच ही लिक्ड, जिसको उसने लिक्ड किया, जीभ से लगाया, एंड देन अफिक्स्ड, और उसने फिक्स कर दिया, टू द एनवेलप, एनवेलप पे फिक्स कर दिया, with the blow of his fist. Blow of fist का मतलब एक ऐसे एक, एक ऐसे मुक्का मारते ना, ब्लो ऑफ फिस्ट, एक मुक्के के मार से उसने उस पर फिक्स कर दिया। The moment the letter fell into the mail box, the moment वो पल जब letter fell into the mail box, जब वो लेटर मेल बॉक्स में गिरा, the post master went to open it, post master उस लेटर को खोलने गए। इट सेड, इट मतलब लेटर, लेटर ने क्या कहा? गॉड, भगवान, ऑफ द मनी, उन पैसों में से, दैट आई आस्क्ड फॉर, जो मैंने मांगे थे, ओनली सेवेंटी पेसोज रीच्ड मी, सिर्फ सत्तर पेसोज मेरे तक पहुंचे। सेंड मी द रेस्ट, बचे हुए पैसे मुझे वापस भेजो। Since I need it very much, चूंकि, सिंस मतलब चूंकि, हालांकि चूंकि मुझे ये बहुत ज्यादा पैसों की जरूरत है। But don't send it to me through the mail, लेकिन ये चिट्ठी पत्री के माध्यम से मुझे पैसे मत भेजो बचे हुए, बिकॉज क्योंकि द पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉइज, ये पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी है ना, are a bunch of crooks, ये तो धोखेबाजों का एक झुंड है, बंच ऑफ क्रुक्स, ये सारे क्रुक्स है, सब चीटर्स है, धोखेबाज है। लेंचो, अपना नाम नीचे लिखा लेंचो। तो स्टोरी खत्म हो गई। तो समझ में आया क्या से क्या हो गया। उन बेचारों ने जिनको बंच ऑफ क्रुक्स कहा गया, उन बेचारों ने पैसे भी भेजे, लेकिन लेंचो ने, लेंचो को लगा कि भाई सौ पैसे मैंने भगवान से मांगे, भगवान ने भेजे होंगे, और सत्तर मुझे मिले तो बाकी तो इसी ने मार लिए हैं, इसलिए बंच ऑफ क्रुक्स है। ठीक है दोस्तों, वीडियो काफ़ी बड़ी है क्योंकि मुझे एक ही वीडियो में इसको ख़त्म करना था। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.